तो गाइस इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Formik के ज़रिए आप लोग इमेज और फाइल को कैसे अपलोड कर सकते हैं और उसका प्रीव्यू कैसे दिखा सकते हैं फ्रंट एंड के अंदर। तो हमारा ये Formik का एक सीरीज़ चल रहा है, तो पहले एपिसोड में मैंने आपको Formik का सारा सेटअप और उसमें कैसे ऑब्जेक्ट में डेटा को स्टोर करके बैकएंड में भेजा जा सकता है ये मैंने बताया था। और दूसरा ये वाला जो आप वीडियो देख रहे हैं, इसमें मैंने आपका yup का यूज़ करके Formik के अंदर फॉर्म Validation कैसे कर सकते हैं। तो फॉर्म Validation जिनको नहीं पता है तो आपका वो मैसेज शो करेगा, अगर आप रॉन्ग इनपुट डालेंगे तो आपका सबमिट नहीं होता है, ठीक है। तो इसमें मैंने वो आपको बताया था। तो गाइस आप लोग देख रहे हैं कि यहाँ पे एक बटन है जिसका यूज़ करके मैं कोई सा भी इमेज को सेलेक्ट कर सकता हूँ और उसका प्रीव्यू मुझे इस जगह पे देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो यही कंपोनेंट हम लोग बनाने वाले हैं, लेकिन इसमें मैं स्टाइलिंग का यूज़ नहीं करूँगा, जैसा कि हमारा प्रीवियस वाला था प्रोजेक्ट, ये वाला, इसमें कोई भी स्टाइलिंग यूज़ नहीं किए थे। अगर आप वो प्रोजेक्ट देखते आ रहे हैं तो आपको समझ में आ जाएगा। तो हम इसी के अंदर एक बटन डालेंगे और उसका प्रीव्यू भी साइड में ही दिखाने वाले हैं। तो अगर आप डायरेक्टली इस वीडियो पर आ रहे हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप Formik और yup को देख लीजिए। अगर आप इन दोनों के बारे में जानते हैं तो कोई नहीं, आप यहीं से कंटिन्यू कर सकते हैं। तो अगर आप प्रोजेक्ट को यहाँ डायरेक्टली स्टार्ट कर रहे हैं तो मैं बोलूँगा कि आप ये वाला जो Validation वाला ब्रांच है उसको क्लोन करिएगा, क्योंकि मैं इसी के बाद से समझा रहा हूँ। तो हम लोग यहाँ पे वी एस कोड के अंदर आ चुके हैं और यहाँ ऐप जे एस को मैंने खोल लिया है और इसके अंदर जितने भी डेटा अभी है ना, इसको मैं क्या करूँगा, सिंपली अभी के लिए हाइड कर देता हूँ ताकि थोड़ा आसानी हो। तो यहाँ से सारा कोड जो होगा ना, इसे मैं क्या करूँगा, कमेंट आउट कर दूंगा यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। तो उससे पहले इस कमेंट को हटा देते हैं ताकि दिक्कत ना आए कमेंट आउट करने में। तो यहाँ से मैं उठा के पूरा कोड यहाँ तक लेवल तक कमेंट आउट कर देता हूँ, ठीक है। तो अभी हमारा सारा कुछ क्लीन हो गया, सिर्फ एक सबमिट बटन ही शो हो रहा है। तो इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे, एक फील्ड टैग लेंगे। जैसा कि आप लोग को पता होगा कि Formik के अंदर हम लोग को इनपुट के जगह फील्ड का यूज़ करना पड़ता है, ठीक है। और इसका जो टाइप होगा उसे हम लोग ले लेंगे एज अ फाइल, ठीक है। तो ये एकदम मेक श्योर हो जाए कि आप फाइल टाइप ले रहे हैं। और उसके बाद इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे, एक नेम फील्ड लेंगे जिसके अंदर हम लोग लिखने वाले हैं इसका नाम। तो हम लोग इसको फाइल की तरह ही स्टोर करते हैं और यहाँ पे एक फाइल नाम का हम लोग ऑब्जेक्ट बना लेंगे, ठीक है। इसको फ़िलहाल के लिए हम लोग या फिर स्ट्रिंग ले लेते हैं, दिक्कत नहीं होगी, सेमी कॉलन नहीं होगा, ठीक है। तो मैं इसको सेव करता हूँ तो देखिएगा यहाँ पे एक आ गया चूज़ फाइल का ऑप्शन, ठीक है। तो यहाँ से हम चलिए एक फ़ाइल को उठाते हैं, ये वाला फाइल, और इसको ओपन करते हैं। तो देखिए यहाँ पे image dot P N G करके आ गया है और मैं इसका कॉन्सोल लॉग खोल लेता हूँ और जैसे ही मैं सबमिट करता हूँ तो यहाँ कुछ नहीं हो रहा है क्योंकि हम लोगों ने Validation को नहीं हटाया, ठीक है। तो इसको हटा देते हैं और अब ट्राई करते हैं। तो देखिए सबमिट हो रहा है। तो यहाँ पे कुछ हम लोग को फाइल का यूआरएल देखने को मिल रहा है, यानी उसका पाथ मिला है, लेकिन हमें यहाँ पे फाइल टाइप चाहिए। तो उसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, एक setfieldvalue इसके अंदर से लेंगे, ठीक है, और इसके ऑन चेंज मेथड पे, ठीक है, हम लोग क्या करेंगे, एक एनोनिमस फंक्शन कॉल करेंगे और इस एनोनिमस फंक्शन में सिंपली क्या करेंगे, जो इवेंट है, इवेंट में से जो फर्स्ट फाइल है यहाँ पे हम लोग उसे स्टोर करा देंगे। तो setfieldvalue से हमारा क्या होगा, नेम फील्ड के अंदर अब फाइल जाके सेव होगा। तो हम लोग चेक करते हैं, तो चूज फाइल में वापस से एक फाइल चुनते हैं और जैसे ही सबमिट पे क्लिक करेंगे तो कुछ यहाँ पे एरर थ्रो कर रहा है। तो इसका फिक्स करने के लिए हमें क्या करना होगा, इस फील्ड का यूज़ नहीं करना, जो हमारा साधारण इनपुट है ना उसी का यूज़ करना है। और इस नेम फील्ड की भी अब कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि हम लोग सेट फील्ड जो फंक्शन है उसका यूज़ कर रहे हैं, इसके वजह से उसकी ज़रूरत नहीं है। तो एक बार फिर से ट्राई करते हैं और यहाँ से हम लोग फाइल को चुनते हैं और सबमिट मारते हैं। तो देखिए इस बार एक ऑब्जेक्ट आया है, लेकिन उसमें क्या है, एक फाइल आया है, उसमें सारा उसका प्रॉपर्टी है, कौन सा टाइप है, कौन सा नाम है, कितना साइज है, सारा इन्फॉर्मेशन है। चलिए मैं कुछ और फाइल टाइप को चुनता हूँ, जैसे कि ये टी एक्स टी फाइल है, इसे सबमिट करते हैं तो इस बार देखिएगा इसका टी एक्स टी फॉर्मेट में आ रहा है, ठीक है। तो इस टाइप से हम लोग Formik के अंदर फाइल को सेलेक्ट कर सकते हैं। आप लोगों ने ये सीख लिया। अब हम लोग क्या करेंगे, इमेज को यहाँ पे डालेंगे एक बटन का यूज़ करके। हम लोग क्या करेंगे, ये जो चूज़ फाइल वाला जो इनपुट टैग है इसको हाइड करेंगे और उसके जगह एक अपलोड बटन डालेंगे ताकि ये थोड़ा सुंदर दिखे। जैसा मैंने आपको पुराने वाले एग्जांपल में दिखाया था ना स्टार्टिंग में वीडियो का, उसी टाइप से कुछ हम लोग इम्प्लीमेंट करने वाले हैं। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, जो इनपुट है सबसे पहले तो इसको हिडन कर देंगे, यानी इसको हाइड कर देंगे। तो जैसे ही इसको हम लोग हाइड करते हैं तो देखिए यहाँ पे इनपुट हाइड हो गया। और लेकिन अब इसको खोलेंगे कैसे, यहाँ हाइड हो गया लेकिन अब इसको खोलने के लिए कोई ज़रिया नहीं है, तो इसके लिए हम लोग रेफरेंस का यूज़ करेंगे, ठीक है। तो एक हुक आता है react के अंदर जिसका नाम है यूज़ रेफ, तो हम लोग उसी का यूज़ रखेंगे। तो फाइल रेफ नाम दे देते हैं वेरिएबल का, यूज़ रेफ करके हम लोग हुक को क्या करेंगे, इंपोर्ट कर लेते हैं और इसके अंदर से वैल्यू नल पास कर देते हैं, ठीक है। ये तो हो गया हमारा वैल्यू। और अब चलिए हम लोग देखते हैं इसको कैसे यूज़ करेंगे। तो सिंपल एक बटन हम लोग नीचे में ऐड कर देते हैं, बटन का नाम अपलोड रख देते हैं और इसके ऑन क्लिक पे हम लोग क्या करेंगे, एक फंक्शन को कॉल करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले एनोनिमस फंक्शन एक बना लेते हैं और इसके अंदर हम लोग क्या कॉल करेंगे, file ref dot current dot click, ठीक है। तो इससे क्या होगा, तो जब भी हम लोग क्लिक करेंगे तो ये खुल जाना चाहिए। अब देखिए मैं अपलोड पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे कुछ बोल रहा है कि नल प्रॉपर्टी आ रहा है, तो हम लोग को रेफरेंस भी प्रोवाइड करना होगा ना, अभी रेफरेंस दिए नहीं थे, तो रेफ यहाँ पे प्रॉपर्टी आती है कंपोनेंट पर और फाइल रेफ का यूज़ करेंगे। तो एक बार वापस से सारा कुछ रिलोड कर लेते हैं और अब ट्राई करते हैं। तो देखिए अब इनपुट एलिमेंट काम कर रहा है और मैं सबमिट पे कर रहा हूँ तो देखिए फाइल भी, तो हमारा जो इनपुट एलिमेंट था अब वो अच्छे तरीके से हाइड हो गया है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, एक इमेज कंपोनेंट बनाएंगे, ठीक है, तो जिसमें हम लोग को प्रीव्यू दिखाना है, तो प्रीव्यू इमेज, ठीक है, डॉट जी एस, और इसका मैं इंपोर्ट कर लेता हूँ सारा कुछ सिंटैक्स। तो चलिए इसके अंदर ही हम लोग को प्रीव्यू दिखाना है ना, तो सबसे पहले तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, जो फाइल है वो रिसीव करेंगे। तो गाइस जो ये फाइल आ रहा है ना, ये एक ब्लॉब टाइप है, यानी इसको दिखाने के लिए हम लोग को क्या करना होगा, इसको यूआरएल में कन्वर्ट करना होगा, ताकि जो हमारा इमेज टैग है उसमें हम लोग यूआरएल पास करें और उसका प्रीव्यू देख पाएँ। तो उसके लिए हम लोग सबसे पहले तो एक स्टेट बना लेंगे, ठीक है, और इसका नाम रख देते हैं प्रीव्यू। और इसके नीचे जस्ट हम लोग क्या करेंगे, एक कॉन्स्ट क्रिएट करेंगे, इसका नाम रखेंगे रीडर। तो ये वेरिएबल में हम लोग क्या करेंगे, फाइल रीडर को पास करेंगे। तो इसमें जो रीडर होता है ना, इसमें एक आता है मेथड, इसका नाम है URL read as data URL, ठीक है, और इसी में हम लोग फाइल पास कर देंगे। तो ये जो फाइल रीडिंग हो जाने के बाद हम लोग क्या करना है, जो रीडर के अंदर से यूआरएल को इसमें डालना है, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, रीडर ऑन लोड करके यहाँ पे एनोनिमस फंक्शन इस पर कॉल होता है, ठीक है, और इसके अंदर हम लोग सिंपली क्या करेंगे, सेट प्रीव्यू में हम लोग पास कर देंगे रीडर का रिजल्ट, जो इसके अंदर से कुछ भी यूआरएल आ रहा है यहाँ पे चला जाएगा और यहाँ पे सेट हो जाएगा, ठीक है। तो इसके अंदर अब क्या करेंगे, हम लोग प्रीव्यू को अपने इमेज कंपोनेंट में पास करेंगे, ठीक है, इमेज एसआरसी प्रीव्यू, ठीक है। तो ये हमारा इमेज कंपोनेंट अब तैयार हो गया है। तो ये जो कंपोनेंट है अब हम लोग इसका यूज़ कर सकते हैं। तो सिंपली क्या करेंगे, आ, इस बटन के जस्ट अबव में इस कंपोनेंट का यूज़ करेंगे। तो एक चीज़ मैं भूल गया, जो इमेज का विड्थ और हाइट एडजस्ट कर देते हैं, नहीं तो क्या होगा, ये फुल विड्थ ले लेगा, ठीक है। 200 पिक्सल कर देते हैं और हाइट भी इसका 200 पिक्सल रख सकते हैं, ठीक है। सेव करते हैं और इस कंपोनेंट को हम लोग यहाँ पे इंपोर्ट कर देते हैं, प्रीव्यू इमेज, ठीक है। और इसमें हम लोग को इसका यूआरएल पास करना है, जैसे फाइल है ना, तो फाइल को इसमें पास करना है। तो उसके लिए हम लोग सिंपली क्या करेंगे, इसके ऊपर फाइल है और यहाँ वैल्यूज़ के अंदर से हम लोग फाइल को ग्रैब करेंगे, फाइल्स डॉट वैल्यूज़, ठीक है, ओ सॉरी वैल्यूज़ से होगा, वैल्यूज़ डॉट फाइल, ठीक है। तो ये हमारा फाइल आ गया। तो चलिए एक बार चेक करते हैं कि ये सब कुछ सही से वर्क कर रहा है कि नहीं। एक बार रिलोड करते हैं तो यहाँ पे इसको कुछ दिक्कत आ रही है, ये डेटा को रीड नहीं कर पा रहा है। वो ऐसा क्यों नहीं कर पा रहा है, चलिए चेक करते हैं। एरर क्यों आ रहा है, क्योंकि अभी फ़िलहाल हमारा जो कंपोनेंट है वो ब्लैंक है, ठीक है, इसके वजह से ऐसा इशू आ रहा है। तो इसको स्ट्रिंग नहीं करके नल ही कर देते हैं, ठीक है, अभी नल है। और एक चीज़ कर सकते हैं कि यहाँ पे एक चेक लगा सकते हैं, फाइल वैल्यूज डॉट फाइल अगर होगा तो ही रेंडर करना है, ठीक है। तो अब शायद से वो एरर चला जाना चाहिए। हाँ, एरर चला गया। तो अब ट्राई करते हैं अपलोड करने का। तो ये उठाते हैं तो देखिए प्रीव्यू आ गया। तो यहाँ पे देखते हैं बीच में प्रीव्यू दिखाते रहता है, तो उसको फिक्स करने के लिए क्या करेंगे हम लोग, एक लोडिंग शो कराएंगे, ठीक है। तो क्या करते हैं, प्रीव्यू अगर नहीं है तो हम लोग क्या करेंगे, एक लोडिंग का टेक्स्ट शो करा देते हैं, ठीक है, लोडिंग, ठीक है। अब सही से होना चाहिए, एक बार फिर से ट्राई करते हैं। हाँ देखिए अभी लोडिंग आया, लेकिन इसका विड्थ फुल हो जा रहा है। ओ यहाँ तो गलत हो गया, फिर से विड्थ दे देते हैं, ठीक है। तो अब हमारा सब कुछ सही से वर्क करना चाहिए। लेकिन एक दिक्कत आती है, अगर मैं यहाँ पे कोई टेक्स्ट फाइल को डालता हूँ, ठीक है, ये वाला चुन लिया, तो देखिए यहाँ पे प्रीव्यू नहीं आ रहा और कुछ एरर शो नहीं कर रहा है। तो हम लोग यहाँ वैलिडेट भी कर सकते हैं अपने फाइल को। तो अब मैं क्या करता हूँ, इस इमेज कंपोनेंट की अब ज़रूरत नहीं है, चलते हैं ऐप में और यप के थ्रू हम लोग अब फाइल को वैलिडेट करेंगे। तो मैं क्या करता हूँ, फाइल का की डालता हूँ और मैं एक कोड पहले से लिख रखा था उसको यहाँ पे पेस्ट करता हूँ, और जो फॉर्मेट है उसमें क्या-क्या सपोर्ट होगा उसके लिए भी मैंने कुछ लिख रखा है, ठीक है। तो मैं अभी समझाता हूँ। तो ये जो फाइल फॉर्मेट है, मैं चाहता हूँ कि यही स्पेसिफिक यहाँ पे मैं अपलोड कर पाऊँ, ठीक है। अगर इमेज होगा, उसका जेपीजी फॉर्मेट होगा तो ही अपलोड हो, ठीक है। तो इसी के लिए क्या किया है मैंने, मैं थोड़ा कोड समझा देता हूँ। तो हम लोग यप को कॉल कर रहे हैं और उसमें चेक कर रहे हैं कि कोई भी टाइप हो यहाँ पे ले ले, और उसके ऊपर चेक होगा रहा कि ये नल तो नहीं है, और यहाँ पे हम लोग ये भी देख रहे हैं कि ये कोई फील्ड खाली तो नहीं छूट गया। अगर ये सब क्राइटेरिया फॉलो हो जाता है, उसके बाद हम लोग एक टेस्ट वाला यहाँ पे मेथड कॉल करते हैं और उसमें एक की पास करते हैं फाइल साइज। तो ये जो की है ना एग्जैक्ट होना चाहिए, नहीं तो ये काम नहीं करेगा। तो ये बेसिकली क्या कर रहा है, फाइल साइज यहाँ पे हम लोग का होगा, वैल्यू से टेस्ट कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने एक मैसेज पास किया, upload file is too big. तो ये कैसे वैलिडेट हो रहा है, तो यहाँ पे हम लोग क्या ले रहे हैं, फाइल ले रहे हैं और चेक करें कि फाइल का जो साइज है वो हमारा इतना बाइट से ज़्यादा तो नहीं है, तो अगर वो ज़्यादा रहेगा तो ये मैसेज शो कर देगा, ठीक है। और उसी तरीके से एक और टेस्ट लगाए हैं कि फाइल का फॉर्मेट चेक करने के लिए। तो यहाँ पे जो फॉर्मेट है आ, उसका जो एरे है उसमें एक मेथड आता है इंक्लूड, तो कोई भी वैल्यूज़ का टाइप अगर इसमें इंक्लूड नहीं करता है तो ये एरर शो करेगा अनसपोर्टेड फॉर्मेट, ठीक है। तो अब चलिए चेक करते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, इस Validation सबको अब ऑन कर देता हूँ, ठीक है। और इसका एरर मैसेज भी तो दिखाना होगा, तो इनपुट के जस्ट नीचे हम लोग क्या के एरर मैसेज, उसका नेम में हम लोग का होगा फाइल, ठीक है। तो इसको सेव कर देते हैं और चेक करते हैं। तो एक बार रिलोड मारते हैं तो वापस से सब कुछ आ जाना चाहिए, नहीं आया क्योंकि इसको अनकमेंट भी तो करना होगा। तो इसको अनकमेंट कर दिया मैंने, तो अब सब कुछ आ गए हैं। तो अगर मैं अब सबमिट पे क्लिक करता हूँ तो देखिए क्या होगा, सब में एरर शो करा फाइल इज रिक्वायर्ड। तो मैं सिर्फ फाइल वाला का दिखाता हूँ कि कैसा एरर मैसेज है। अगर मैं वीडियो को डालता हूँ तो ये बता रहा है फाइल इज़ टू बिग। अगर मैं कोई और फॉर्मेट को चुनता हूँ, टेक्स्ट फॉर्मेट को, तो यहाँ बोल रहा है अनसपोर्टेड फॉर्मेट, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोगों ने Validation भी कर लिया फाइल के ऊपर और अपलोड भी कर लिया, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है ना, तो मैं आपसे सिंपल सा गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि चैनल ग्रो हो सके और मैं आपके लिए और भी इसी टाइप के वीडियो फ्यूचर में लाता रहूं, ठीक है। तो और भी एक्साइटिंग चीज़ें इस चैनल पे आने वाली हैं, तो मेक श्योर कर ले कि आप चैनल पे सब्सक्राइब जरूर से दबा दे बटन को और हमेशा के लिए हमारे फैमिली मेम्बर बन जाइए। तो ठीक है, अब आपसे मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।